साथियों आपकी इंडेस्ट्री में मौर्स लॉकी बहुत चर्चा होती है मैं इसकी बहुत बारी के तो नहीं जानता लेकिन इतना जानता हूं कि एक्सपोनेंशियल ग्रोथ इसके हाट में है हम लोगों के हाँ एक कहावत होती है दिन-दूनी राज-चोगनी तरक्य करना और यह कुछ वैसा ही है यही एक्सपोनेंशियल ग्रोथ आज हम भारत के डिजिटल सेक्टर में इलेक्ट्रोनिक मैनिफेक्ट्रिनिंग में देख रहे हैं कुछ साल पहले भारत इस सेक्टर में एक उभरता हुआ प्लेयर था आज ग्लोबल इनेक्ट्रोनिक्स मैनिफेक्ट्रिनिंग में हमारा शेर कई गुना बढ़ चुका है 2014 में भारत का इलेक्ट्रोनिक्स प्रोडुक्षन 30 बिलियन डॉलर से भी कम था आज ये बढ़कर 100 बिलियन डॉलर को भी पार कर गया है सिर्फ दो साल के भीतर ही भारत से इलेक्ट्रोनिक्स निग्याद भी दो गुने से जादा हुआ गया है भारत में बने मोबाइल फोन का एक्सपोर्ट भी अब दो गुना हो चुका है जो देश कभी मोबाइल फोन का इंपोर्टर था अब वो दुनिया के बेस्ट मोबाइल फोन्स बना रहा है उनका एक्सपोर्ट कर रहा है साथियों कुछ सेक्टर में तो हमारी ग्रोथ मौर्श लौ से भी ज़्यादा है 2014 से पहले भारत में सिरफ दो मोबाइल मैनुफेक्टरिंग उडिट थे आज इनकी संख्या बढ़कर 200 से ज़्यादा हो चुकी है अगर ब्रॉडबेन कनेक्टिविटी बात करे तो 2014 में भारत में 6 करोड यूजर से आज उनकी संख्यावी लगभग बढ़कर के 800 मिलियन यानी 80 करोड यूजर से ज़्यादा हो चुकी है 2014 में भारत में 250 मिलियन यानी 25 करोड इंटरनेट कनेक्शन थे आज ये संख्या भी बढ़कर के 850 मिलियन यानी 85 करोड से अधिक हो चुकी है 85 करोड ये आंकड़े सिर्फ भारत की सबलता ही नहीं कह रहें ये हर आंकड़ा आपकी इंडिस्ट्री के लिए बढ़ते हुए बिजनेश का इंडिकेटर है सेमिकोन इंडिस्ट्री जिस दुनिया में जिस एक्स्पोनेशल ग्रोथ का लक्ष लेकर आगे बढ़ रही है उसकी प्राप्ति में भारत की बहुत बड़ी भूमी का है